आज के इस विशाल जनसभा में मेरे साथ उपस्तित, मेरे वरिश सयोगी और बिहार सरकार में मंत्री बाइनन्द किशोर यादव जी, हमारे संसद में मेरे साथी और आपके लोग प्रिय सांसद वरिश सयोगी श्री गोपाल ठाकुर जी, हमारे हयागाट के प्रत्याशी और पार्टी के वरिश नेता श्री रामचंद्र प्रसाद जी, हमारे बेनिपुर के जन्तादल उनाइटेड के प्रत्याशी श्री विने कुमार चौदरी जी जिने आजय चौदरी जी के नाम से भी हम जानते हैं, श्री जीबस साहनी जी, जिला के अध्यक्ष भारत्य जिन्ता पार्टी, श्रीमती धर्मशिला गुपता जी, प्रदेश की महमंत्री भारत्य जिन्ता पार्टी, श्री अजी चौदरी जी, जिला के कारिकारी अध्यक्ष, जन्तादल उनाइटेड, हमारे सभी वरिश सयोग सबसे पहले तो राजा जनक, मा सीता और कविराज विद्यापती के ये पावन मितला भूमी पर नमन करीची ज्यान, धान, पान, मखान समरिदी गौरवशाली धर्ती पर अपन सब के अभिनंदन करीची मित्रो, चुनाओं की इस वेला में, जब मैं रामचंदर प्रसाद जी का नाम ले रहा था और जब विने जोध्री जी का नाम लिया गया तो जिस गड़गरा हट से आपने ताली बजाई, उसने तये कर दिया है कि दोनों ही प्रत्याश्यों को, ये तालिया इस बात का गवाह है, ये प्यार इस बात का गवाह है, कि आपने तै कर लिया है कि आने वाले चुनाओं में साथ तारी को आप दोनों को विने जी को भी और रामचंदर जी को भी आप भारी मतों से भेजेंगे पटना विधान जभा में मित्रों ये चुनाओं सिर्फ प्रत्याशी का ही नहीं है ये चुनाओ बिहार के भविश्य का है हम कैसा बिहार देखना चाहे हैं हम बिहार को कहा ले जाना चाहे हैं जैसा कि नन्द किशोर जी ने कहा कि एक तरफ विकास करने वाले लोग है और एक तरफ वो लोग है जिन्होंने बिहार को विनास की और पहुँचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी वो लोग है और मैं कहने के लिए नहीं कह रहा हूँ मैं आप भीती बता रहा हूँ आज से पंद्रह साल पहले चुनाओ होता था तो क्या बोलते थे बोलते थे हम भाइस के पिठिया पर बैट के चरावज जाए थे चराने जाते थे हम चुनाओं पें पंद्रह साल पहले क्या बोलते थे तेल पिलावर अलाथी भाजन करते थे की नहीं करते थे हाँ या ना पीछे के लोगों से सुनना चाहता हूँ कहते थे कि नहीं इलालु जी ने लाथी भाजन रैली बुलाई थी की नहीं बुलाई थी आज ये बोलते हम कानूर का राज लाएंगे जब कानूर का राज था तो लाथी तेल पिलावर अलाथी भाजन तब लाठी भाल से तो आज ये विकास की बात कहने लगे मित्रो ये विकास की बात नहीं कह रहे ये मोदी जी ने विकास का ऐसा मंत्र दिया है भारत की राजनीती में नई संस्कृती लेकर आए नए अचाल चरित्र लेकर के आए कि अब मजबूरी में इनको भी विकास की बात करनी पड़ रही है अन्य था ये विनाज की ओर जाने वाले लोग है कहते हैं हम दस लाक नौकरी देंगे अरे पहले बिहार की जनता को ये बताओ कि तुमारे बाबु जी के राज में 25 लाक लोग यहां से पलायन कर गए ओकर जवाब के देए छे कौन देगा उसका जवाब और लालु जी क्या कहते थे कि हमरा बिहार का अदमी अंगोशा पहिंके जाता है अगंजी लगा के जाता है अपएंट शूट पहिंके आता है इसमें आपकी क्या इज़त थी आपने तो बिहार को नीचा किया ये कह के कि अंगोशा लगाता है अगंजी पहिंके जाता है अपएंट शूट पहिंके आता है अरे वो तो बिहारियों की ताकत थी कि वो बाहर दा करके इज़त कमा करके आए और दो वक्त की रोटी का इंतिजाम किया ऐसे में आप चुड़ाओं हम लड़ रहे हैं आई इन लोगों को समझाने की जुरुत पड़ रही है ये करें दस लाग नौकरी देंगे आप बताईए इनको आपने तेजस्वी यादव जंगल राज के युवराज को आपने विधायक बना करके भेजा था की नहीं भेजा था आपने इनको विफक्ष का नेता भेजा था की नहीं भेजा था नंदू जी आप बताईए नंदी पिछले साल, सारा साल बजट का संत्र निकल गया और तेजस्वी यादव गायब रहा वो नहीं आया ये उसने बिहार की इज़त ली है ये बिहार के साथ धोका दिया है आई अब नौकरी देंगे विधान समय में जैबे नहीं करेंगे अब नौकरी देंगे क्या करेंगे जो आदमी एक साल तक गायब रहा विधान समय में आए आप बताओ कोरोना जब आया तो तेजस्वी यादव कहा था कहा था घर में नहीं दिली बिहार की धर्तिया पर नहीं थे आज आखर करके बात कर रहे हैं मित्रो अपने अच्छे लोगों को पहचानो उनको पहचानो जो आपके गाह उद्वार में घूम घूम कर मास्क बाटा सैनिटाइजर बाटा भोजर का वेवस्ता की और मोदी जी ने 80 करोड की जंता को 5 किलो गेहू 5 किलो चावल और 1 किलो दाल दे करके छट तक का इंतिजाम की आज ये घड़ियाली दॉहासू वहाने के लिए आये हैं मित्रो मैं अपना रिपोर्ट काड रखने आया हूँ आपको पिछले 5 साल में मोदी जी ने 1,25,000,000 करोड रुपे खर्च करने के लिए कहा था कहा था कि नहीं कहा था लोग चुनाओं में बोल करके भुला देते हैं और मैं आपको 5 साल बाद याद दिलाने आया हूँ इसलिए कि मेरा नेता नरेन मोदी जी हैं जिनोंने 1,25,000 नहीं 1,45,000 करोड रुपे खर्च करके दिया है यह हम आपको बताने आए हैं पास 400 करोड रुपे खर्च किया हमारे 3,094 करोड रुपे खर्च किया किसानों पर शिक्षा पर खर्च किया 1,000 करोड रुपे स्किल डेवलेप्मेंट पर खर्च किया 1,550 करोड रुपे स्वास्त पर खर्च किया 600 क्रोड रुपे और स्वास्त में जो 600 क्रोड रुपे खर्च किया ना उसमें दर्भंगा का medical All Inners of Medical Sysons नहीं है उसके लिए मौदी जी ने 1300 क्रोड रुपे अलग से दिये हैं इबाद्ध्यार में रखने के लिए अब 500 क्रोर रुपे दिया दर्भंगा के हस्पिताल के लिए 500 बेड़ के लिए और ये रोड बनाने के लिए 13,000 क्रोर रुपे ये हाईवे बनाने के लिए 94,000 क्रोर रुपे ये रेलवे के लिए अब बताओ ये दर्भंगा से नर्कटिया गंज का सेक्शन का डबल लिन हो रहा है कि नहीं हो रहा है हो रहा है कि नहीं हो रहा है और ये दर्भंगा से जो डबल लाइन इलेक्ट्रिफिकेशन उसका काम जैन अगर तक का हो रहा है कि नहीं हो रहा है हो गया है 13,000 करोर रुपए खर्च हुआ डिजिटल विहार के लिए 450 करोर रुपए खर्च हुआ और पेट्रोलियम में बरवनी में फिर से फैक्टरी को जिवित करने के लिए 21,476 करोर रुपए खर्च हुआ है मित्रों ये सारी कहानी इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि रिपोर्ट कार्ड रखने का ताकत रखते हैं और मोदी जी वो नेता हैं जो कहते हैं वो कर के देते हैं इस बात को हमको समझना चाहिए अब ये कोरोना आया आप देखिए अमरीका का चुणाओ का नतीज़ा आ रहा है डानल्ड ट्रम्प को लोगों ने कोरोना के इस चर्चले घेरा की नहीं घेरा लड़कराया की नहीं लड़कराया लेकिन मोदी जी ने कोरोना में 130 करोड की जंता को समय पर फैसला लेकर के लॉकड़ाउन लगा करके समय पर फैसला लेकर के 130 करोड की जंता को बचा लिया इस बात को हमको समझना चाहूँ और जब मैं यह कह रहा हूँ तो मैं इस बात को भी आपके सामने कहना चाहता हूँ कि जिस दिन लॉगडाउन लगा था उस दिन हमारे पास कोरणा को टेस्ट करने के लिए एक लेबारटरी थी सिर्फ एक और लॉगडाउन लगा करके प्रणा मंत्री जी ने सारे सोला सो टेस्टिंग लेबारटरी खड़ी कर दी सारे सोला सो टेस्टिंग लेबारटरी जिस दिन लॉगडाउन लगा था उस दिन हम सारे दिन में पंदरा सो टेस्ट कर पाते थे पंदरा सो पेशन का टेस्ट कर पाते थे आज पंदरा लाख टेस्टिंग प्रती दिन हो रही है ये ताकत पैदा कर दो उस दिन एक भी हॉस्पिटल कोरणा से लडने के लिए नहीं था आज साड़े सोलर सो होस्पिटल है और साड़े चार लाख बेड है उस समय एक भी वेंटिलेटर भारत नहीं बनाता था आज भारत में तीन लाख वेंटिलेटर बनाए है उस समय परसनल प्रोटेक्शन एक्विप्मेंट पी-पी किट जो आज कर लोग हवाई जाज में भी पहन करके जाते हैं यह पी-पी किट एक भी भारत में नहीं बनता था आज साड़े चार लाख प्रती दिन परसनल प्रोटेक्षन एक्विप्मेंट बन रहा है यह मोधी जी का नेत्रोट इतना ही नहीं देर सो देशों को कोरुना की दवाई पैरा सीटा मॉल और HCQ पहुँचाने का काम किया है तो नरेंद्र मोदी जी ने किया है ये हमको समझना चाहिए मित्रों 80 करोड की जंता को राशन देने का काम किया 20 करोड बेहनों के खाते में 500 रुपए पहुचाए की नी पहुचाए बेहने बताए पहुचाए की नी पहुचाए ये जब मोदी जी जंधन खाता खोल रहे थे तो सब लोग ने कहा कि मोदी जी क्या बोल रहे है लाल किला के प्राचीर से खड़े हो करके खाता खुलुआ रहे अरे मित्रों ये वही खाता है जंदन खाता जो लॉकडाउन के समय में न पोस्ट मैंन न पोस्ट ओफिस न मनी ओडर सीधे बहन के खाते में 20 करोड बहनों के खाते में 1500 रुपए पहुचाया गया हमारे दिव्यांग भाई हमारे बुजुर्ग हमारी माताएं हमारी विद्वा बहने इनके खाते में एक एक हजार रुपए पहुचाया गया आठ करोड बहनों को मुफ्ट में तीन महीने के लिए गयस का सिलिंडर पहुचाया की नहीं पहुचाया प्रहान मंत्री गरीब कल्यार पैकेज में एक लाग पच्छत्र हजार करोड रुपए पहुचाया और नितीज बादू ने एक करोड ब्यानिस लाग जो राशन होल्डर थे उनको एक खजार रुपए पहुचाया कि नहीं पहुचाया ये काम किस ने किया ये NDA की सरकार ने किया आत्निर्बर भारत मित्रो दर्भंगा की तस्वीर बदलने वाला है ये आत्निर्बर भारत मित्ला की तस्वीर बदलने वाला है यह अतनिरबर भारत आप मखान है की नहीं यहाँ मित्ला में देश का 80% मखाना बिहार में होता है और उसमें भी 90% यह 6 जिलों में होता है मित्ला इंचल के 6 जिलों में मित्लो इसकी फैक्टरी लगेगी यानि इसमें हम और कैसे value addition कर सकते हैं कैसे हम इसकी branding कर सकते हैं और मितला नौकरी नहीं मांगेगा मितला नौकरी देने वाला बनेगा यह परिसिती आकर के ख़़ी हो यह मितला की painting यह मितला की painting यह world branding है मितला painting के नाम से जानी जाती है मोदी जी ने इसको विदेश से कोई आता है तो उसको जब कोई गिफ्ट देते हैं या उसको कोई कुछ देते हैं तो मितला की पेंटिंग की चीज बनी हुई दी जाती है यह हमको ध्यान में रखना चाहिए इसलिए मितलों वर्ल्ड बैंडिंग की जा रही है और मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आप निर्वर भारत में एक लाग करोड रुपे मोदी जी खर्च कर रहे हैं आप बनाएंगे गोपाल ठाकुर जी बनाएंगे नंकिशोर यादव जी बनाएंगे हमारे विने जी बनाएंगे हमारे रामचंदर प्रसाद जी बनाएंगे फार्मर्स प्रोड्यूसर्स और फैक्टरी चाहिए आप तै करेंगे कि आपके इलाके में क्या चाहिए पैसा मोदी जी का होगा खर्चा हाप करेंगे आप निर्बर भारत में ये परिसिती आकर के खड़ी होगी आप ये सब विकास चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं आप चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं विकास, चाहते हैं तो इन सारी बातों को ध्यान में रखना पड़ेगा, मित्रों बिहार की तस्वीर की बात करूँ, उजाला योजना में देश में 37 करोड एलीडी बल बाटे गए, और बिहार में 1 करोड 95 लाक एलीडी बल बाटे गए, 1 क धिवरी जलता था धिवरी थिक बोलुर रहा है कि गलट बोल रहा हम धिवरी शर्द जानते हैं न्यार तो धिवरी जलता था मोधि जी ने 18,000 गाओं में बिजली पहुँचाई हैं और ये सौभा की योजना में 32,009 घरों में बिजली पहुचाई हैं मोधी जीने बिहार में 32 लाख और सारे देश में 2 करोड 6 लाख रुपे 6-7 लाख लोगों को बिजली पहुँचाई है घर में बिजली दी है यह हम आपको बतारा चाहते है मुझे यहां का नहीं मालूम लेकिन हमारे पहाड में जब कोई बिजली घर के लिए मांगने जाता था तो इंजिनियर बोलता था यह हो पार है तुम्हारे पास बोले नहीं तो खरीद के लाओ तो गरीब आदमी बोलता था हजूर हम नहीं खरीद पाएंगे तो गरते तो तो अच्छा ठीक है आदा तुम करदो आदाम सरकार से देगे और क्या बोलते थे गाओं वालों को बोलते थे कि गाओं वाले आ जाना और अंदा पर खंबा लेकर के चले जाना और गाओं पर रख देना तो हम बिजली लगाएंगे इस सचाई है की नहीं है मैं गाओं की सही बात बोल रहा हूं की नहीं बोल रहा हूं सौभा के योजना में मोदी जी ने कहा घर तक मुस्त बिजली पहुँचाना मेरा काम है और जूनियर इंजिनियर धर गर दोड़ा कि अब बिजली कहा लगानी है बताओ मोधी जी को रिपोर्ट करना है साम तक और तब जाकर के दो करोर साट लाक लोगों के घर में बिजली आई है इसलिए मित्रों जब मैं देश की विकास की बात करता हूँ तो मैं आकडों के साथ बात करता हूँ हवा में बात नहीं करता हूँ मैं सच्चा ही रखता हूँ, आप बताइए, यहां से लोग कार सेवक के रूप में आयो थे, गए थे की नहीं गए थे, मेरे से पत्रकार पुछते हैं कि राम जन भूमी की बात क्यों करते हो, मैंने का भाईया, सीता माता की जगा, जननी की जगा, यहां के लोगों से राम जन पार्टी अटकाना, लटकाना, भटकाना, कपिल सिब्बल सुप्रीम कोट में बतार कॉंगरेस का वकील खड़ा होके बोलता है, राम जन भूमी का फैसला मत करिये, करेंगे तो बीजेपी को फाइदा हो जाएगा, अरे करोडों की आस्था वाली, राम, मर्यादा पुर्श राम, उनकी जन भूमी, राम लला की जन भूमी, करोड़ों लोग चाहते थे कि वहाँ आयो जैमे राम मंदिर बने, आपने मोदी जी को चिनाओ जिताया, गोपाल ठाकुर को भेजा, इन्होंने अपनी उंगली से वहाँ बटन दबाया, और उस सरकार के द्वारा, दे टू और फिर हम सब लोग यहाँ पर मिनाळा लगाते थे कि नि लगाते थे, एक देश में, दो निशान, दो विदान, दो सम्विदान नहीं चले गए, यहां से लोग लाल weaker गये थी कि नहीं गये थे, एक तायात्रों में गये थे, जैंडा फ़राय थे कि नहीं पराय थे मुर्ली बनोर जोशी जी के साथ और नरेंदर मोधी जी जी के साथ आपने सरकार बनाइए आपने अपनी उउली से कमल का निजान दबाया आपने ज़दियू का उउली से दबाया और इन लोगों ने गुपाल साकुर जी ने और बाकी लोगों ने मिलके 6 अगस 2019 को अपनी उंगली से पार्लिमेंट में बदन दबा कर धारा 370 को धारा शाही कर दिया ये हम लोगों ने कहते हैं इसलिए मित्रों इसलिए मित्रों जब हम इन सारी बातों को रखते हैं तो हम लोगों को ये बताना चाहते हैं कि भारतिय जन्ता पार्टी NDA की सरकार जो कहती है मोदी जी के नित्रतों में उसको करके देती है ये हम आपको बताना चाहते हैं मित्रों अब अब इनकी बात ले लीजिए जो हमरे चुनाओं में लोग खड़े हुए हैं क्या है ये क्या ये सचाई नहीं है कि 15 साल पहले 5 बज़े के बाद शाम को निकलना मुश्किल होता था सचाई है कि नहीं है अब ये बोलते है कि तुम 15 साल पहले क्यों याद दिला रहे हो मैं इसलिए याद दिला रहा हूँ कि रस्ती जल गई ये एठन नहीं गई है बल नहीं गया अभी वही है कोई डॉक्टर यहां अपहरन उद्योग डॉक्टर डॉक्टरी नहीं कर सकता था इंजिनियर सलक नहीं बना सकता था ठेकेदार ठेकेदारी नहीं कर सकता था क्या था रंगदारी रंगबाजी लूट खतोर यही था उस समय आपको शाबुद्दीन याद है ना शाबुद्दीन याद है पीछा लोगो याद है लालू के राज में जेल से छूट गया अनितीस बावु के राज में फिर अंदर चला गया आज का डी जी पी इसको शाबुद्दीन ने 30 किलो मिटर तक दोड़ाया था ठाने में जाकर के इसने इसका मिली थी और इसको गोली लगी थी कहां पहुचा दिया था कारुन तुमने बिहार की जंता से माफी मांगो और राष्टिये जंता दल अराजक दल होगे अराजक ता फैलाई बिहार की जंता से माफी मांगनी पड़ेगी आपको जो आपने कारणा में किये हैं आप बताइए गोपाल गंज का डियम क्रिश्णया दलिट डियम था लोग भूल जाते हैं मैं याद दिलाने आता हूं दलिट डियम था गाड़ी से घसीट के जान लेनी थी उसकी लालु जीस मुख्यमंतरी होते थे ये आराजक पार्टी और किससे मिल गए माले से जिसका विद्धवन्स दया है विचारी विद्धवन्स का बोलो पिपरा कांड हुआ था की नहीं हुआ था ये मिल गए अब पता नहीं कौन किसके गोदी में बैठा है यूवराज बेठा बाले के गोदी में या माला बैट बाले बैठा अराजेक पारटी के गोड़ी और इन पे और और जुड़ गए वो राहूल गांदी बावू कॉंगरेस पारटी जिसको यह पता ही नहीं चलता कि वह मोदी जी का विरोध करते करते देश का विरोध करने लग गए पाकिस्तान राहुल कांदी के दलील को लेकर करके सयुक्त राष्ट में जाता है धारा 370 के खिलाब बोले हैं। यह हमारे राष्टर भक्तुर। यह शशी थरूर लोहुर के मंद पर भारत को गाली देता है और पाकिस्तान की तारीफ करता है। यह मनिशंकर राइयर यह लाहुर में जाकर के बोलता है कि मोदी जी को हटाओ। भारत में मोदी जी को हटाने के लिए पाकिस्तान को बोलता है। क्या खालत हो गई है। क्या स्थिति लाकर के खड़ी ही है। पूरवा ग्रिह मंत्री फी चितमरें बोलता है मैं 11370 समाप्त कर दूँगा। 11370 समाप्त होगी? होगी? मित्रों देश को एक देश में एक निशान, एक विधान, एक प्रधान, एक सम्विधान ये मोदी जी ने करके दिखाया है, इसको हमको समझ करके रखना करें। इसने मित्रों लाल्टेन यूग से निकल कर LED यूग की तरफ हम जा रहे हैं। बाहू बली से निकल करके विकास बल की और जा रहे हैं। लूट राज से निकल करके डीवी टी पर जा रहे हैं जो खाता में सीधे बहनों के पैसा पहुंच रहा है, ये विवस्था करें। मित्रों अब सौमित्य यूजना लेकर के मोदी जी आये हैं। अब कोई जंगड़ा नहीं होगा सैटलाइट से सब के मकाम की तस्वीर कीची जाएगी। किसका घर कितना इंच, कितना फीड, कितना चोड़ा, कितना बड़ा और वो उसको कार्ड मिलेगा और वो कार्ड उसका प्रमान हो जाएगा कि आपकी प्रॉपर्टी का अधिकार ये है। बैंक भी आपको लोन उसी प्रॉपर्टी के अधार पर देगा उस कार्ड के अधार पर कहां पहुंच गया भारत मोदीजी के लेखे मुझे सौस्त मंतरी बनने का मौका मिला और गौरफ से कहता हूँ मैं मोदीजी ने आयूश्मान भारत शुरू किया 12 करोड 74 लाग परिवार यानी 55 करोड लोग 55 करोड का मतलब हो गया सारा अमरीका सारा कैनेडा और सारा मेक्सिको ये सारी जन्संख्या मिला लो तो भारत का आयूश्मान भारत बनता है ये समझना चाहिए और कौन है आयूश्मान भारत में रेड़ि वाला फेड़ि वाला रिक्सा वाला चाय वाला ठेला वाला गरीब गंभीर बिमारी दो हजार 297 गंभीर बिमारीों के इलाज के लिए सालाना पांच लाग रुबे का इंतजाम मोदी जीने करके दिया है ये हमको ध्यान में रखना चाहिए और लगबग सवा करोड की जंता ने इसका लाब उठा लिया साड़े पंद्रह हजार करोड रुपए खर्च हो गए यह हमारा आईश्मान भारत जिसको हमको ध्यान में रखना चाहिए और जिसकी बातों को हमको समझ करके ध्यान में रखना चाहिए आप बताएए यहां दर्भंगा की बात कर दो अब बोलों को कहा कहा की बात करो मैं दर्भंगा की बात करता है आप बताएए एम्स मिला कि नहीं मिला गॉपाल जी मूँ डिया है मोदी जी ने काबिनेट में फैस्ला करके दिया साइँ तेरह सो करोडरी रुपे का साइँ अधि सौनार 2 रूर रुपे तो खर्च होंगे एक बार मैं सालाना 500 रुपे खर्च होगा हर साल 500 करोड रुपे जांगी सा अब आने वाले 5 साल में आपको पतना दिली नहीं जाना पड़ेगा आपका इलाज सब का ही हो वैसे बागवान करें सब सौस्ट रहें लेकिं फिर भी इलाज की जोरद पड़ेगी तो इलाज को तो आप बताईए । दर्वंगा जैनगर का काम हो गया कि नहीं हो गया अब बताएए दर्भंगा नर्कटिया ऐकर इंसेक्शन का काम हो गया कि नहीं हो गया आब बताएए अंतोदै एक्सप्रेस दर्भंगासे काशी चल पड़ी की नहीं आब बताएए दर्भंगा का समस्टी पूरतक 되고 lane का काम चल पड़ा की नहीं चल पड़ा 1612 करोर रुपे खर्च हो रहे हैं उसी तरीके से यही दर्बंगा शहर में 6 फ्लाइ ओवर बन रहे हैं की नहीं बन रहे हैं मित्रों विकास की एक नई कहानी लिखी जा रही है और यहां यह जो पोखर है यहां बचली पालं का बतस्य का काम होगा 172 करोर रुपे मौदी जी ने मदशे पालं के लिए बिहार को दिया है यह हमको ध्यान में रखना चाहिए इसलिमित्रों मैं एक ही बात कहना चाहता हूं कि हमारी इस यात्रा को आगे ले जाने वाले रामचंदर प्रसाद जी इस यात्रा को आगे ले जाने वाले हमारे अजे विने चौधरी जी इनको भरपूर समझतना आपका मिलना चाहिए और जन्तादल युनाइटेड हम पार्टी और वी आईपी पार्टी और बी जेपी चारों के कैंडिडेट को जिता करके हमको भेजना है इस वात को लेकर के हम चले ये मैं निवेदन करना चाहता हूँ मैं ये जानता हूँ मैं ये जानता हूँ कि आपका वोट हमको मिलेगा लेकिन मैं सिर्व आपका वोट लेने नहीं आया हूँ आपके गाउं का आपके रिष्टेजारों का आपके भाईयों का आपके बेनों का आपके चाचा का आपके ताय का सब को समझाईए कि बिहार को विकास की और ले जाना है तो NDA के साथ देना होगा और आगे कहानी बढ़ानी होड़ेगी ये हमको काम करना पड़ेगा मुझे पूरा विश्वास है कि आप इन सारी बातों को समझते हुए बिहार की जंता बड़ी जागरूख है सब बात जानती है हाथी के दांत दिखाने का और है खाने के और है ये किस की किस पर सही उतरता है ये उतरता है राज़त पर ये उतरता है माले पर ये उतरता है सब कोई इस तारे युवराज के लिकठे हो गए हैं तारे युवराज कि बेरोजगार हो गए हैं सब बोलते हैं बहुत दुख की बात हैं मैं कहता है कोई दुख की बात नहीं दुख तो यह है कि आप सक्ता से बाहर हो यह आपका दुख का कारण आपको लोगोंने घर बैठा दिए आप बोलो तेज़े सुई पिछले साल नहीं आया विधान समा में ऐसे आद्वी को काम दोगे या आराम दोगे काम दोगे या आराम दोगे इनको आराम दो और हमारे प्रत्याशियों को काम दो ताकि हम काम करते हुए आगे बढ़ें ये मेरा आप से निवेदन है आपने मेरी बात सुनी आपने मेरी बात सुनी आपका बहुत बहुत धन्यवाद हम फिर आएंगे जब आपका दर्भंगा का एम्स बनेगा तब भी आएंगे जब हस्पताल बनेगा तब भी आएंगे और गोपाल बाबु से हमारा बड़ा संबंद है गोपाल बाबु से हमारा बहुत गहरा संबंद है इनका फोन हाता है तो हम समझ जाते हैं गोपाल बाबु कोड़ों काम तो दिरूरे आया है या तर साड़क है या हस्पिताल है ये कुछ ना कुछ तो है ही है गोपाल वाबू दिन रात आपके लिए काम करते हैं ये आपको मैं बताना चाहता हूँ ये आपको और मुझे पूरा विशास है कि नंदू जी के साथ हमारे जो दोनों प्रस्यासी हैं अगले पांच साल पूरी ताकत के साथ काम करेंगे और यहां की तस्वीर बदल के दिखाएंगे इनी शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद जै भारत जै विहार जै मितला